साउथ इंडस्ट्री और बॉलिवुड इंडस्ट्री में नजर आने वाले अभिनेता ने हर एक अंदाज से लाखो करोणों दर्शकों के दिलों को जीत कर मशूर हो जाते हैं और इसके बाद ये अपना घर बसा लेते हैं वहीं पर जब ये किसी शक्त से अरेंज मैरेज नही करना चाहते हैं तो वो अपने ही फील्ड या किसी और फील्ड के शक्त से प्यार करने लगते हैं और उनसे शादी का ख्वाब देखने लगते हैं पर किसी कारण वश वो दोनों एक दूसरे के नहीं हो पाते हैं लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि अपने प्यार से शा पाउथ और बॉलिवुड इंडस्ट्री के उन्ही अभिनेताओं से मिलवाने वाले हैं जो अपनी पत्नियों को धोखा देते हुए सरयाम पकड़े गए हैं। इन्हों ने साल 1984 में लक्षमी डगुबाती से शादी करके तलाक के बाद साल 1992 में अमला अकिनेनी से शादी कर ली थी। पावजूद इसके बॉलिवुड इंडस्ट्री की मशूर अभिनेतरी तब्बु के साथ सरयाम पकड़ा गया है। जी हाँ, ये दोनों साल 1986 में आई फिल्म इन्ने पिल्लेदाता में अभिने करते नजर आये थे। जिसके बाद ये दोनों एक दूसरे के प्यार में पागल हो गए थे। इस तरह इन्हें तब्बु के साथ कई बार स्पॉट किया जा चुका है। जिसकी वज़े से इनकी श प्रिया पिल्लाई से ये भी शादी शुदा होने के बावजूद माधूरी दिख्षित के साथ मिलते हुए पकड़े गए हैं। इसलिए ये उनसे मिलते जुलते रहते हैं। जिसकी वज़े से इनकी दूसरी शादी तूट गई थी। इन्होंने दूसरी अभिनेत्री के साथ चक्कर चलाया जिनका नाम पोनी वर्मा है। इनके साथ ये अकसर बाहर जाया करते थे। एक दिन इन्हें इनकी पहली पत्नी ने उनके साथ पकड़ लिया था। जिसके बाद इनकी पहली पत्नी ने इन्हें तलाक दे दिया। फिर इन्होंने अपनी पोनी के साथ दूसरी शादी कर लिए चार पर है रितिक रोशन अलिवुड इंडस्ट्री के most popular रितिक रोशन भी अपने action और romantic भरे किरदार से लाखों करोणों दर्शकों के दिलों को जीत चुके हैं इन्हें भी अपनी पत्नी को धोखा देते होएं सरयाम पकड़े गया था कंगना के साथ के बाद इनका इनकी पत्नी से तलाक हो गया था पर पांच पर है शारुख खान इस लिस्ट की आखरी कड़ी में अभिनेता शारुख खान का नाम भी शुमार है जो बॉलिवुड इंडस्ट्री में अपने अच्छे एक्टिंग के साथ साथ गुड बिहेवियर के लिए भी मशूर है पर इसके बावजूद इन्हें भी अप अपने पास बुला लिया था तो दोस्तों आपको इस जानकारी के बारे में जानकर हैरानी हुई है या नहीं आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवुड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी और तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले